क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मुदी ने पुतिन और जेलेंस्की को फोन करके युद्ध रुकवाया था रश्या-यूक्रेन वाले पूरे कंफिलिक्ट में हमने बार-बार एक बार सुना प्राग्मेटिजम की क्या भारत ने जस्टिन टुडो को अपना प्लेन ओफर किया था जाने के लिए वापस 18 सितंबर को वो अपनी पार्लियमेंट में बोलते हैं केनेडियन सेक्योर्टी एजन्सी एफ बीन एक्टिबली पर्सुनिंग एडिबल एलिगेरिशन सुचना है तो दीजिये हमें इंडिया को धंकी दे रहा है आवी रेजिंग इस इश्यू सर्फ वाट वस देर रिस्पॉंस जब हमारे सेंट फ्रांसिस्को में कॉंसलेट पे हमले हुए वो कहरें कि वो उसका इंवेस्टिगेशन कर लें क्या जो बाइडन हमारी रिपब्लिक डे परेड में आने वाले थे और इन सब चीजों के बाद उन्हों नहीं इंकार कर दिया ने मुझे नहीं लगता कि इसका कोई कनेक्शन था कई लोग मानते हैं कि भारत का श्री लंका में पीस कीपिंग फोर्स का भीजना हमारा वियतनाम बार मॉमेंट था हुँँआ वेडिर राउन इसेस्मेंट इसका सबक यह है भी वरी केरफुल कमिटिंग फोर्स एपसे आप M.E.A. में हैं, U.S. की डेस्क पे हैं, 1-2-3 एग्रिमेंट, मनमोहन सी अपनी जगे आड़े हुए हैं, ये ज़रूर करना है. And back at that time, BJP was opposing this deal. How do you look at it now? Were they right? Were they wrong? No, I think the deal has helped the country. I don't think it should be a party issue. You know, Obama will be going on 27 January and 28 January will be announced that S.J.A.S.H.R.D.S. will be true, until the other happened on September. I was 1 day before, Shisman Ji's phone. What about 19? Who did you phone? What did you call your president when he met in the cabinet? Everybody was in favor in the family to join the cabinet. I did not tell anybody. Indian Express has told the report that India has given 7 changes. जिस इंडिया ने डिमांड किये, M.E.A. ने कहा, ऐसा कुछ नहीं हुआ, अकभार ने कहा, हम अपनी रिपोर्ट पे कायम है, जो हम चाहा रहे थे, वो नेपाल को करना पड़ा, लिम्टेड स्केल पर, ऐसा नहीं है, कभी-कभी अकभारों की आदत होती है, जो कभारों की लिए, पर, लिम्टेड की आदती है, मुझे नाचार को आइब थे, भारों को चेड़ा की लिए फेप्लिपार ने लुचेपारों की स्केलिए, कि अगर इसी फॉरमेट में इसी कॉन्टिशन लागू किया, तो बुरा अंजाम होगा, यपको यह करना पना नही जोपूर लॉयर हैं, बीजेपी की स्पोक्सपरसें, उन्होंने कुछ कहा, फिर ट्विटर पे उसको प्ले किया गया, टैग किया गया, फिर कुवेट समीत कई जगे हमारे राजजूतों को तलब किया गया, अभी और हैंडल सेटन सिचुएशन, हमने हैंडल करते हैं, 12 फरवरी 2024 को ख़वर आती है कि भारत के तमाम प्रयासों के बाद, कतर ने हमारे जो नेवी वेटरेंस थे, उनको रिहा करने का फैसला किया, अजीर डोवाल साब ने दो तीन दौरे किये, कतर के, आपने मना भी नहीं किया है, शानुख खान की मदद भी ली गई, डॉमेस्टिक इशूज और जो सो कॉल स्लामिक कंट्रीज हैं, वहाँ पे जो रिसेप्शन है, यह बहुत अलग है, मेरा जवाब यह होगा, और रियालिटी दस नॉत माश्त ना नराटिव इस रॉग्ज अगा नराटिव इस रॉग्या झागा, जिए नराटिव इस रॉग्या है, जिन मेहमानों की उमीद थी उन मैंसे ए रूस के राष्ट्पती ब्लादीमिर पुतिन नहीं आए, जब की अगले ही माहिने वो चीन के दोरे पर गए. वट अबाउट शी जिन पिंग? उनकी जगे प्राइम मिनिस्टर ली आए. ये हर देश का हक होता है. हम भी ये एहसान चुकाएंगे आगे जाके? देखते हैं. इसमाइल सेज अलॉट. इस्तिती क्या है भारत और चीन के बीच सीमा को लेकर आज की तारीख में जब हम आपसे मुखाते वी हैं. 15-16 जून को क्या वो हमारी टरिटरी में घुसाए थे? चीन की सेना. शरी? 15-16 जून की दर्मियानी रात क्या चीन की सेना भारत की सिमा के अंदर घुसा ही थी?